Hello friends, welcome to you all in our kitchen at enhance your different skills. क्या आपके बच्चे घर पे जो है स्विस रोल का डिमांड कर रहे हैं और घर पे अगर स्विस रोल ना हो तब तो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट होने वाली है, क्योंकि बच्चों की जिद एंड डिमांड के आगे तो फिर घर में जो है हंगामा होने ही वाला है। तो आप क्यों ना घर पे ही इजी एंड सिंपल वे में ये स्विस रोल बनाकर बच्चों की डिमांड को पूरा कर उन्हें खुश कर दें, है ना। ये बहुत ही इजी एंड सिंपल है बनाना और खाने में उतना ही यम्मी एंड टेस्टी है। ये बच्चों का फेवरेट ये जो स्विस रोल है ना, देखिए मैं इसे पास से दिखा दे रही हूँ कितना खूबसूरत लग रहा है और खाने में उतना ही टेस्टी और यम्मी है। और ये मात्र दो इंग्रेडिएंट से मिलकर बना हुआ है और जो इंग्रेडिएंट्स मैंने यूज़ किया है बहुत ही हेल्दी है। तो देखते हैं ये कैसे बना है। Okay then now let's start. इसके लिए मैंने ये बड़ा वाला पैकेट ओरियो का एक लिया है और ये काजू है ना हेल्दी। तो मैं सबसे पहले बिस्किट्स को सेपरेट कर ले रही हूँ। बिस्किट्स में जो क्रीम है उसे मैं अलग बाउल में रखूँगी और देखिए एकदम बिल्कुल इजी वे में ये चाकू के हेल्प से आप क्रीम को अलग कर लें, जो कि बच्चों का फेवरेट है, और इसके बिस्किट्स को अलग कर लें। आप ओरियो की जगह पे कोई दूसरा भी बिस्किट्स क्रीम वाला यूज़ कर सकते हैं, है ना। मैंने यहाँ पे ओरियो लिया है, आप चाहो तो इसका क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हो, मगर इतना क्रीम में होने वाला नहीं है, है ना। अब इसे मैं ग्राइंड कर ले रही हूँ, एकदम बिल्कुल बारीक एकदम पाउडर बनाना है इस तरह से। और इस पाउडर में मात्र दो चम्मच यहाँ पे मैं milk का यूज़ करूँगी, एकदम रूम टेम्परेचर पे ये milk है। आप चाहे तो दो चम्मच पानी का यूज़ कर सकते हैं, मगर मैंने यहाँ पे दूध ले लिया है क्योंकि इसे हेल्दी बनाना है तो एकदम मात्र दो चम्मच में ये डो बिल्कुल एकदम इस तरह से स्मूथ एकदम तैयार हो जाता है, है ना। देखिए बिल्कुल शाइनिंग भी आ गया है और ये अब बिल्कुल तैयार है, परफेक्ट। अब ये जो क्रीम मैंने निकाला था उसमें मैं काजू को ग्राइंड करके, जो काजू मैंने रखा था ना उसे ग्राइंड अच्छे से बारीक मैंने पाउडर बना लिया और इसे मिक्स कर दे रही हूँ, है ना, बिल्कुल एकदम हेल्दी। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना पहले हाथों के हाथ से काजू को और क्रीम को। अब यहाँ पे भी थोड़ा सा मैं दो चम्मच के करीब यहाँ पे दूध का यूज़ करूँगी, एकदम दो से तीन चम्मच दूध यू, यूज़ हो जाता है, वो काजू की क्वांटिटी पे डिपेंड करता है। और इसको अच्छे से मिक्स करना है और क्रीम की तरह तैयार कर लेना है। आप चाहो तो आप काजू की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। देखिए इस थिकनेस का आपको क्रीम तैयार कर लेना, ये बिल्कुल रेडी है। अब मैं ये डो देखिए एकदम स्मूथ डो आपका तैयार है। इसको अच्छे से आप मसल कर इस तरह से स्मूथ, ताकि इसका जो साइड्स है ना वो भी काफ़ी स्मूथ रहे। इस तरह से हाथों के हेल्प से एकदम ये स्मूथ डो तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे आप चाहो तो इस तरह का प्लास्टिक का यूज़ करें फोल्ड करके, या फिर मैंने यहाँ पे प्लास्टिक बैग का यूज़ किया है। बहुत ही ईजिली ये अवेलेबल है सभी जगह। आप चाहो तो किसी भी पैकेट्स में भी, साड़ी के पैकेट्स में भी इस तरह का जो है प्लास्टिक बैग आता है, उसका भी यूज़ कर सकते हैं, है ना। इसे यूज़ करने में थोड़ा सा इजी होता है, साइड्स जो है फट जाता है ना तो उसको शेप देने में। इसमें तीन तरह से तो तीन तरफ से तो स्टिच होता है, एक तरफ जो है मैंने फोल्ड कर लिया है। देखिए इस तरह से एकदम साइड्स जो है बिल्कुल एकदम परफेक्ट शेप में आता है, नहीं तो फिर इसे हाथों के हेल्प से इसके साइड्स को इक्वल करना होता है, स्मूथ करना होता है। देखिए एकदम ये जो है तैयार है, है ना। अब ये मैं यहाँ पे सीज़र के हेल्प से इसे कट कर ले रही हूँ। बहुत ही इजी वे में ये एकदम कितना अच्छा शेप में तैयार हो चुका है। आपका ये लेयर, चॉकलेट का लेयर स्विस रोल के लिए बिल्कुल ये तैयार है। और देखिए इसका शेप बैग के कारण ना अब इसे मुझे साइड से कट करना होगा ना कुछ, एकदम बिल्कुल परफेक्ट इसका थिकनेस भी है। और इसका टेक्सचर देखिए बहुत ही अच्छा आया है। वैसे प्लास्टिक बैग मिल जाए तब तो बहुत ही अच्छा है, इजी होता है शेप देने में, नहीं तो इसके साइड्स को कट करके इसे स्क्वायर शेप में ले आए। अब जो मैंने क्रीम तैयार किया है काजू और बिस्किट्स क्रीम को मिलाकर उसको अच्छे से इस लेयर पे, चॉकलेट लेयर पे स्प्रेड कर ले रही हूँ। और हाँ, एक बात का ध्यान रखिए कि जितना क्रीम निकलता है बिस्किट से उससे तो ये बिल्कुल ही लेयर कंप्लीट नहीं हो पाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पे काजू पाउडर का यूज़ किया है। और ये ऊपर से थोड़ा सा और मैं काजू पाउडर डाल दे रही हूँ ताकि ये और ज़्यादा हेल्दी हो जाए। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हल्के हाथों से इस तरह प्लास्टिक सीट्स को हटाते हुए और इस तरह से रोल कर लेना है। बिल्कुल ही हल्के हाथों से धीरे धीरे दबाते हुए आगे बढ़ना है और इसे कंप्लीट कर लेना है इस रोल को। ये स्विस रोल एकदम बिल्कुल खाना बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। देखिए इस तरह से सारे रोल मैंने कंप्लीट कर लिया और ऊपर से हल्का सा प्रेस करते हुए जो एक्स्ट्रा जो आपका प्लास्टिक का सीट है उसको अच्छे से कवर कर लेना है। देखिए चारों तरफ से फोल्ड करते हुए अब इसे आप कम से कम 20 मिनट के लिए फ्रीज़र में छोड़ दें सेट होने के लिए, ताकि अच्छे से सेट हो जाए। देखिए लगभग 20 मिनट के बाद मैं इसे दिखा रही हूँ। देखिए कितने अच्छे से ये सेट हो चुका है, बिल्कुल ये तैयार है कट होने के लिए। साइड से मैं हल्का हल्का कट कर ले रही हूँ। और फ्रेंड्स ये बिल्कुल आपका स्विस रोल जो एकदम तैयार है, एकदम टेस्टी और यम्मी लगने वाला है। तो ये जब आप घर पे बनाएंगे तो बच्चों का तो फेवरेट है ही, बड़े भी इस इसके फ़ैन हो जाएंगे। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और बनाना तो आपने देखा ही कितना सिंपल एंड इजी है। तो फ्रेंड्स आप इसे ट्राई करें और अगर आपको अच्छा लगा तो देखिए कितना एकदम खूबसूरत लग रहा है, एकदम यम्मी लग रहा है ना, इसके लेयर्स एकदम दिख रहे हैं कितने अच्छे से, मगर यकीन मानो जितना बिस्किट्स में क्रीम होता है उससे ये लेयर बिल्कुल नहीं बनने वाला है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें, उसमें काजू मिक्स कर लें या फिर आप milk पाउडर को भी यूज़ कर सकते हो, है ना, हल्का सा गुनगुना दूध में डालकर। तो friends, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ कर दें। Okay then, thanks for watching, bye bye.